रनवीर और दिपिका दोनों ने भले ही अफिशिली एक्सेप्ट ना किया हो अपना लओ पर जमाने भर में दोनों के इश्क के चर्चे हैं दिपिका के लिए अपने प्यार को रणवीर ना तो कभी छिपाते हैं और ना ही कभी दबाते हैं कई बार दिपिका के लिए खुलम खुला प्याज जताने वाले रणवीर ने कुछ दिनों पहले फेमस सेलेबरिटी टॉक शो कॉफी विद करन में दिपिका को कहा था मैरज मटीरियल वैसे ये पहली बार नहीं था जब रणवीर ने जाहिर किये दिपिका के लिए अपने जज़बार लेकिन जिस अंदाज में रणवीर ने ये कहा तो लग रहा था कि शायद दिपिका और उनकी फैमिली इससे नाराज हो जाए अब जब दिपिका के फादर प्रकाश पादुकोन सामने आये और उनसे पूछा गया रणवीर के कमेंट के बारे में तो प्रकाश पादुकोन ने दिया वो जवाब जिसे सुनकर रणवीर की खुशी का ठिकाना नहीं रहेगा रनवीर के कमेंट पर प्रकाश पादुकोन ने कहा वो दोनों वैस्क हैं और चानते हैं कि क्या कर रहे हैं एक पिता के तौर पर मैंने दीपिका को इस बात की पूरी स्वतंतिरता दी है कि वो अपने खुद के निर्णे ले सके दिपिका को इस बात की पूरी आजादी दी है कि वह अपनी जिंदिगी के फैसले अपनी मर्जी से ले सकती है प्रकाश पादु को उनकी बात सुनकर आपको ऐसा नहीं लग रहा कि उन्होंने रनवीर और दिपिका को दे दिया है शादी का क्रीन सिगनल तो क्या जल्दी ही रनवीर और दिपिका शादी करने का प्लान बना सकते हैं शायद हां क्योंकि दोनों के पास पदमावती के सेट पर इसके लिए काफी वक्त रहेगा